हेलो एस्पिरेंट्स, मैं पायल गुप्ता स्वागत करती हूं आप सब लोगों का parcham Classes पे और स्वागत करती हूं आप लोगों का हमारी इस नई सीरीज के अंदर, जिसमें हम जितनी भी स्टैटिक टर्मिनोलॉजी है और जो न्यूज के अंदर आ रही है उनको हम डिटेल में बेसिक कॉन्सेप्ट्स के साथ डिस्कस करेंगे। जैसे आज का अपना टॉपिक होने वाला है angel tax and angel investor. तो आज की क्लास में हम क्या पढ़ने वाले हैं कि angel tax क्या होता है, क्या आप जानते हैं उसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, angel investor होते क्या है, इससे रिलेटेड recent news अभी क्या चल रही है, listed और unlisted कंपनीज क्या होती हैं, इन सब के बारे में आज की क्लास में हमें समझना है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। बट आगे बढ़ने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट बतानी है। SSC जनरल अवेयरनेस का टारगेटेड 2024 बैच जो है वो स्टार्ट हो चुका है, जिसके अंदर recordable recorded lectures, downloadable PDFs, live problem solving sessions, detailed previous year question discussion with 10 mock papers आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा। Polity, economy, history, science, geography, static GK सब कुछ इसके अंदर इंक्लूड होगा। पूरा बैच रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको मिलेगा। तो अपनी क्लास को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखते हैं इससे रिलेटेड न्यूज क्या चल रही है। अभी पिछले ही हफ्ते central board for direct taxes यानी central board for direct taxes CBDT ने एक डायरेक्टिव जारी किया। उस डायरेक्टिव के अंदर क्या कहा कि जितने भी स्टार्टअप्स हैं, जो स्टार्टअप्स डीपीआईआईटी यानी department for promotion of industry and internal trade के अंदर रिकॉग्नाइज्ड हैं या रजिस्टर्ड है, उनको angel tax से रिलेटेड किसी वेरिफिकेशन की जरूरत नहीं है। तो अब देखते हैं ये angel tax होता क्या है। पर उससे पहले ये जानना जरूरी है कि एंजल इन्वेस्टर्स क्या होते हैं। देखो, एंजल यानी कि परी, फरिश्ते, है ना, कहते हैं ना यू आर माय एंजल, यानी कि फरिश्ते को हम एंजल कह रहे हैं। यहाँ इमेज से भी आपको क्लियर हो रहा है कि फरिश्ते को एंजल कह रहे हैं। अब किसी भी इन्वेस्टर के लिए या किसी भी स्टार्टअप के लिए फरिश्ता कौन होगा जो उसको पैसा दे दे, उसको वही भगवान दिखेगा, वही फरिश्ता दिखेगा। तो angel investor क्या होते हैं? हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल होते हैं, मतलब ऐसे अमीर लोग होते हैं जो स्टार्टअप्स को फंड करते हैं। स्टार्टअप क्या होते हैं? ऐसी कंपनीज जो अभी लगभग 10 साल नहीं हुए हैं जिनको स्टार्ट हुए, ठीक है, तो उनको हम स्टार्टअप कहते हैं। कोई भी हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल जो स्टार्टअप्स को अर्ली स्टेज में ही पैसा दे देते हैं उनको हम angel investor कहते हैं, ठीक है। किसी भी स्टार्टअप को शुरू करने के लिए ये एंजल इन्वेस्टिंग सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स होता है। क्लियर हुई बात? angel investor कौन होते हैं? जैसे फॉर एग्जाम्पल हम समझते हैं, मैंने कोई कंपनी शुरू की, मैंने कोई कंपनी शुरू की और मेरे पास इस कंपनी को शुरू करने के लिए पैसा नहीं है।
मेरे अंकल ने ये कह दिया कि चिंता मत कर, तू कंपनी शुरू कर, पैसा तो मैं दे दूंगा। तो ये अंकल कौन है? ये अंकल मेरे लिए एंजल है। इन्हीं को ही मैं क्या कहूंगी? angel investor कहूंगी, ठीक है, इन्हीं को ही angel investor कहूंगी। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हम इस पैसे को मनी लॉन्ड्रिंग को यूज करने के लिए, यानी ब्लैक मनी को व्हाइट करने के लिए हम ये काम करते हैं। क्या हुआ, जैसे मान लीजिए मेरे अंकल ने मुझसे बात की और ये कहा कि मेरे पास ना बहुत सारा ब्लैक मनी पड़ा है, तुम कुछ ऐसा करो मेरा ब्लैक मनी एडजस्ट हो जाए, और हम ऐसा करते हैं तुम ना कोई कंपनी खोल दो, चाहे वो कंपनी कोई शेल कंपनी हो। अब ये शेल कंपनी क्या होती है, सिर्फ कागजों में है, हकीकत में वहां कुछ नहीं होता। चाहे वो कंपनी शेल कंपनी हो, बस मेरा पैसा तुम इस कंपनी में लगवा दो ताकि बस ये हो जाए कि मैं angel investor हूं। तो यहाँ पे क्या कर रहे हो आप, ब्लैक मनी को व्हाइट में कन्वर्ट कर रहे हो। तो इस चीज को बचाने के लिए, इस चीज को खत्म करने के लिए 2012 में एक angel investor या angel tax का कंसेप्ट स्टार्ट किया था। तो आपके दिमाग में क्लियर हो गया ना angel investor कौन है? कोई भी वो अमीर व्यक्ति, कोई भी वो रिच पर्सनैलिटी जो किसी भी स्टार्टअप के अंदर फंड दे रहा है, ठीक है। ये आपका कोई रिलेटिव हो सकता है, ये आपका कोई फ्रेंड हो सकता है, कोई भी हो सकता है जो आपके लिए फरिश्ता बन के आया है। अब angel tax को समझने से पहले हमें कंपनीज का टाइप समझना पड़ेगा। दो तरीके की कंपनी होती है, listed company और unlisted company. Listed company क्या होती है? जो स्टॉक मार्केट्स के अंदर listed है। क्या मतलब? मैं आपको साधारण भाषा में अगर बताऊं, जैसे आप देखते हो ना national stock exchange, Bombay stock exchange, तो उन स्टॉक एक्सचेंजेस के अंदर जिन जिन कंपनीज के नाम आपको दिखाई दे रहे हैं वो सब listed company है, मतलब वो लिस्ट हो गई है, उनका नाम लिस्ट के अंदर है, स्टॉक एक्सचेंज की लिस्ट में है, तो उसको हम कहेंगे listed company. और unlisted company क्या होती है? ऐसी कंपनीज जिनका नाम स्टॉक एक्सचेंज में नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं parcham classes की बात करूं तो parcham classes अभी किसी स्टॉक एक्सचेंज में listed नहीं है। हम उम्मीद करते हैं भविष्य में हम इतने बड़े हो जाएं कि हम एक listed company बन जाएं। तो parcham classes क्या है? अभी listed कंप-, unlisted company है। क्या है? unlisted company है। क्यों? क्योंकि इसका नाम ना किसी स्टॉक एक्सचेंज में आप देखोगे, ना सेबी के अंडर देखोगे, तो ये एक unlisted company है। तो क्लियर हो गया listed और unlisted क्या है? listed यानी रिलायंस कंपनी, रिलायंस की जो कंपनी है वो जो उसकी अलग-अलग ब्रांचेस है, रिलायंस दिस, रिलायंस ये, रिलायंस वो, तो वो सारे listed company है क्योंकि वो स्टॉक एक्सचेंज के अंदर आपको दिखाई दे रही है। तो listed और unlisted क्या है ये हम समझ गए। अब एक और टर्मिनोलॉजी समझनी है, उसके बाद जाके आपको angel tax समझ आएगा। fair market value क्या होती है?
देखो fair market value क्या होती है। जब कोई listed company होती है, यानी कि उसका स्टॉक मार्केट में नाम है, स्टॉक एक्सचेंज में उसको लिस्ट किया गया है, उसका नाम शो हो रहा है एक्सचेंज के अंदर, तो वहां पे उसके शेयर्स की जो वैल्यू है, उसकी शेयर्स की जो वैल्यू है वो ओपन मार्केट में शो हो रही है। भाई इसके शेयर की वैल्यू तो है जो है वो पांच सौ रुपए पर शेयर है, ठीक है, वो सबको दिखाई दे रहा है, वो पांच सौ रुपए में ही बिक रहा है। तो इस प्राइस को हम fair market value कहते हैं। मतलब मार्केट के लिए फेयर है, लोगों के डिमांड एंड सप्लाई के अकॉर्डिंग ये शेयर की वैल्यू डिसाइड हो गई है। लेकिन उन कंपनीज का क्या हो जो listed ही नहीं है, जिसका नाम कहीं पर भी नहीं है, तो वो अपनी इच्छा से अपने शेयर कितने भी रुपए में बेच रहे हैं, समझ रहे हो? उसकी वैल्यू हकीकत में तो हंड्रेड रुपीज ही है, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, कुछ तिगड़मबाजी लगा के अपने शेयर को हजार रुपए में बेच रहे हैं। तो जो हंड्रेड रुपीज थे, जो मार्केट के अकॉर्डिंग उनकी वैल्यू थी, this is fair market value. और जो ये नाइन हंड्रेड रुपीज एक्स्ट्रा है, ये कंपनी की कमाई कहलाई जा रही है कि ये तो सौ रुपए की चीज हजार रुपए में बेच गए हैं, तो उसको क्या कह दिया कि नाइन हंड्रेड रुपीज कंपनी का प्रॉफिट है। मेरी बात समझ आई ना आपको कि fair market value क्या होता है? कोई भी ऐसा शेयर, उस किसी भी एसेट का ऐसा प्राइस जो पूरी मार्केट के लिए ओपन है, जो आपको दिखाई दे रहा है कि हाँ जी इस शेयर की कीमत इतनी है, इस शेयर की कीमत इतनी है। और ये किस किस कंपनी का होगा? listed company का ही fair market value हो सकता है, क्योंकि वो ही वहां पर्दे पे दिखाई दे रहे हैं और उन्हीं के ही शेयर उसकी शेयर्स की मोल भाव चल सकती है, है ना। लेकिन लेकिन जब क्या होता है, आप समझना इस बात को, जब दो इन्वेस्टर है आपस में, ठीक है, और आपस में ही डील कर रहे हैं, क्योंकि उस कंपनी का काम, उस कंपनी का नाम कहीं नहीं है, वो एक unlisted company है, और वो unlisted company क्या कह दे कि मैं तो मेरा शेयर पांच हजार का बेच रहा हूं, मैं तो मेरा शेयर पांच हजार का बेच रहा हूं, ठीक है, हकीकत में उसकी कीमत हजार रुपए थी अगर हम उसको मार्केट पे लिस्ट करके देखें तो, लेकिन उसने क्या कहा, मैं तो मेरा शेयर पांच हजार का बेच रहा हूं, तो ये हजार रुपए जो वास्तविक में उसकी उसकी वैल्यू थी, that is fair market value. And इसको हम क्या कहेंगे कि price above fair market value, इसको क्या कहेंगे, price above fair market value. ठीक है, ये दो चीजें आपको समझ आ गई। वो चाहे दस हजार का बोल रहा है चाहे बारह हजार का बोल रहा है, हकीकत में हजार रुपए की ही उसकी कीमत थी। तो ये बात भी आपको समझ आ गई। अब समझते हैं angel tax kya hota hai. Angel tax देखिए क्या होता है। जब कोई unlisted company, जब कोई unlisted company, बिल्कुल ध्यान से समझोगे, सबसे पहला पॉइंट, जब कोई unlisted company.
किसी भी angel investor से, किसी भी angel investor से फंड ले रही है, फंड ले रही है, कितना फंड ले रही है, जो भी फेयर मार्केट से अबव जाके अपने शेयर्स की वैल्यू ले रही है। वो फेयर मार्केट की वैल्यू जितनी भी थी उससे बियॉन्ड जाकर जितना भी मनी उसने लिया है, जितना भी मनी उसने लिया है, उस मनी पर जो टैक्स लगेगा उसको हम angel tax कहेंगे। उसको हम क्या कहेंगे? angel tax कहेंगे। मैं आपको एग्जाम्पल से बताती हूँ। मान लीजिए कंपनी है एबीसी, इस कंपनी को लगभग कोई थर्टी करोड़ रुपीस जो है वो कलेक्ट करने हैं, मार्केट से थर्टी करोड़ रुपीस कलेक्ट करने हैं, और ये जो कंपनी है ये एक unlisted company है, ठीक है। इसने क्या किया, अपने सेवेंटी फाइव थाउजेंड शेयर्स जो है वो जारी कर दिए और हर शेयर की कीमत चार हजार रुपए रख दी। ने अपनी मर्जी से रख दी। मर्जी से क्यों रख दी? क्योंकि अगर ये listed होता तो इसकी मर्जी ना चलती। अब क्योंकि ये कंपनी unlisted है तो इसका जो मन आए ये अपने शेयर की कीमत रख दे। इसने क्या रखा, चार हजार रुपए पर शेयर, और इस तरीके से ये थर्टी करोड़ रुपीस जो है वो कलेक्ट करना चाहता है। लेकिन अगर हम इस शेयर को मार्केट में ले जाके देखें तो इनकी कीमत केवल थाउजेंड रुपीज ही आ रही है, यानी fair market value कितनी है, थाउजेंड रुपी, और उसने कितने ले लिए, चार हजार रुपए पर शेयर। तो ये क्या हुआ, चार हजार माइनस थाउजेंड, कितने रुपए का फायदा हो रहा है उसको, तीन हजार रुपए का फायदा हो रहा है, तीन हजार रुपए का फायदा हो रहा है। और कितने शेयर्स हैं, सेवेंटी फाइव थाउजेंड शेयर है। तो यानी ये क्या हुआ, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव करोड़ रुपीस ये उसको एक्स्ट्रा इनकम हो रही है, ये उसको एक्स्ट्रा इनकम हो रही है। इस एक्स्ट्रा इनकम पे, इस एक्स्ट्रा इनकम पे जो टैक्स लगेगा, कितना, थर्टी परसेंट जो टैक्स लगेगा, इसको हम क्या कहेंगे, angel tax. इसको हम क्या कहेंगे, angel tax. तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव करोड़ रुपए जो उसके एक्स्ट्रा है, यानी fair market value के बियॉन्ड जो उसने एक्स्ट्रा इनकम की है, उस पे थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा, उसको हम angel tax कहेंगे। क्योंकि कोई भी वो व्यक्ति जो आपकी असल कीमत से ऊपर जाके पैसा दे रहा है, यानी कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, है ना? तो उसके ऊपर टैक्स लगा दिया गया ताकि कोई आदमी बेवजह इतने महंगे शेयर खरीदे ही ना, है ना, क्योंकि उसको डर रहेगा कि मुझे टैक्स देना पड़ेगा, मुझे टैक्स देना पड़ेगा, कंपनी को डर रहेगा कि ये पैसे तो टैक्स में चले जाएंगे, तो वो इस चीज से बचेंगे। तो angel tax क्या होता है ये आपको समझ आया। अब definition पढ़ते हैं। देखो, जब कोई unlisted company, स्टार्टअप है जो, वो इक्विटी इन्वेस्टमेंट रिसीव कर रही है, चाहे कोई रेजिडेंट दे चाहे कोई नॉन रेजिडेंट दे, ठीक है, for issue of shares that exceeds fair value, that exceeds fair value, it will be counted as income for the startup. मैंने क्या कहा कि fair value तो हजार रुपए थी, पर उसने रेट क्या रखा, चार हजार रुपए पर शेयर का।
ठीक, तो तीन हजार रुपए वो उसकी एक्स्ट्रा इनकम है। और कितने शेयर्स के साथ? सेवेंटी फाइव थाउजेंड शेयर्स के साथ, जो मेरा एग्जाम्पल था, तो उसकी इनकम कितनी हो गई? बाईस पॉइंट पांच करोड़ रुपए उसकी इनकम हो गई। ठीक है, उस पर जो, उस पर जो टैक्स लगेगा उसको हम angel tax कह रहे हैं। I hope आप angel tax समझ गए। ये एग्जाम्पल जो मैंने समझाया है अभी अभी, ये आप लोगों के लिए लिख दिया है और इनकम टैक्स एक्ट के अंडर angel tax आता है। ठीक है, तो न्यूज क्या थी वो हमने समझ ली। ठीक है, क्यों इसको पढ़ रहे हैं वो हमने समझा, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने समझे, listed unlisted company क्या होती है ये सब कुछ समझ लिया, angel tax क्या होता है ये समझ लिया। अब बारी है क्वेश्चन की, देखते हैं इससे related question अगर पूछ लिया जाए तो क्या आप बता पाओगे। क्वेश्चन है, startups registered with the DPIIT, startups registered with the Department of Industrial Policy and Promotion are exempted from the payment of angel tax with conditions. This tax, this tax refers to, कुछ कंडीशंस के साथ angel tax से इनको एग्जैम्प्ट कर दिया है, इनका वेरिफिकेशन एग्जैम्प्ट कर दिया है। आपको बताना है ये कौन सा टैक्स है जिसके बारे में बात हो रही है, यानी जो ये angel tax है, ये चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं और आपको ये बताना है कि angel tax क्या है। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन कहता है tax payable on capital raised by new listed startup companies via issuance of shares where the share prices is seen in excess of fair market value of share sold. ये क्या कहता है कि जो tax capital raise, capital raised by new listed company, जितनी भी न्यू listed स्टार्टअप कंपनी है उस पर जो टैक्स लग रहा है उसको हम angel tax कहते हैं। सही है गलत है आपको बताना है। The tax that startup were supposed to pay if they receive a loan at a discounted rate. जब स्टार्टअप किसी लोन की धनराशि पर डिस्काउंटेड रेट पर मिलने वाले लोन की धनराशि पर टैक्स देते हैं उसको angel tax कहते हैं। सही है गलत है आपको बताना है। थर्ड ऑप्शन है जो टैक्स जो है unlisted company, unlisted company पे करेगी जितना कैपिटल उन्होंने रेज किया है शेयर प्राइसेस पे, fair market value से एक्सेस जितना प्राइस आया है उस पर टैक्स पे करेगी, उसको angel tax कहेंगे। सही गलत आपको बताना है। The tax that startup were supposed to pay when their annual income would cross the specific threshold. जब किसी स्टार्टअप की कंपनी पर्टिकुलर एक अमाउंट के बियॉन्ड चली जाती है, जब किसी स्टार्टअप कंपनी की जो इनकम है पर्टिकुलर पॉइंट के बियॉन्ड चली जाती है, तो उन पर जो टैक्स लगता है उसको angel tax कहते हैं। ये चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में आपको करना है। ठीक है, it is very important, this topic is very important. और इसी तरीके से हम बहुत सारी और टर्मिनोलॉजीज को शेयर करते रहेंगे आपके साथ, ठीक है, ताकि आपकी economics, फाइनेंस बिल्कुल ऐसे स्ट्रॉन्ग वाला हो जाए, कंसेप्चुअल क्लैरिटी के साथ, क्योंकि ये चीजें इंटरव्यू में भी बहुत काम आती हैं, इनसे क्वेश्चंस भी बहुत निकलते हैं।
और न्यूज समझने के लिए भी ये सारी चीजें जाननी जरूरी है। ठीक है, अब आपको मैं अपने कोर्सेज के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। आप SSC इकोनॉमी का कोर्स जो है parcham classes से एनरोल कर सकते हैं। इसी तरीके से SSC पॉलिटी का कोर्स भी, जो लोग पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं वो भी मेरा कोर्स एनरोल कर सकते हैं। ठीक है, पायल फिफ्टीन, पायल फिफ्टीन का यूज करके आपको कुछ डिस्काउंट भी मिल जाए। मेरा कोड है पायल फिफ्टीन, उस पायल फिफ्टीन का कोड का यूज करके आपको कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो SSC इकोनॉमी, SSC पॉलिटी के कोर्सेज जो है हमारी ऐप पर आ चुके हैं, आप लोग ले सकते हैं। टारगेटेड 2024 को करके पूरा एक कंपाइल्ड बैच भी आप लोग ले सकते हैं। तो अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी करें। All the very best, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।